तो सबसे पहले हम लोगों को मौका मिला है अठारह के विद्रोह के खिलाफ बैटिंग करने का। तो बॉलर यहाँ पे बॉल लेके तैयार है, पहला बॉल है और विभाजित bihar, जिसमें कि झारखंड भी मिला हुआ था, उस समय पहली बार रोहिणी में स्थित बत्तीसवीं रेजिमेंट सेना के टुकड़ी ने अठारह में विद्रोह किया था। इस रेजिमेंट की टुकड़ी का मुख्यालय रोहिणी से हटाकर कहाँ लाया गया था? रोहिणी जो है ये देवघर में है, देवघर जो है झारखंड में है और ये अठारह के विद्रोह में बत्तीसवीं रेजिमेंट सैनिक का टुकड़ी था, इसको हटाकर रोहिणी को जो है भागलपुर लाया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए question नंबर दो, कहाँ के police जमादार हसन अली खान को सन अठारह में फांसी दी गई थी? तो ये थी आपका तिरहुत। तिरहुत जानते हैं आपका bihar में परमंडल है, bihar में नौ परमंडल है ना, तो उसी में से एक परमंडल है तिरहुत। यहीं के थे जमादार हसन अली खान, जो कि अठारह में फांसी दी गई थी। अगला देखिए question नंबर नेक्स्ट, bihar के किस ब्रिटिश अधिकारी का यह कथन है कि शाहाबाद में आंदोलन ने राष्ट्रीय विप्लव की समस्त गरिमा प्राप्त कर ली थी? तो यह है आपका E A Samuels, option number D. Question number चार देखिए, bihar के पटना में अठारह के विद्रोह के दौरान police दल के गठन में अंग्रेजों ने किस जाति को शामिल करने को मना किया था? तो यह हो जाएगा आपका राजपूत। तो देखिए राजपूत, ब्राह्मण एवं मुसलमानों की भर्ती की मनाही थी, ठीक ना। अगला देखिए question नंबर पांच, पांच नंबर प्रश्न है, पटना में अठारह के विद्रोह में कौन मारा गया था? तो इसमें मारा गया था doctor R Lyall, option number A. Question number छह देखिए, bihar में ईस्ट इंडिया कंपनी सरकार ने पटना, bihar और शाहाबाद जिलों में अठारह के विद्रोह के दौरान कब मार्शल लॉ लागू किया था? तो ये 30 जुलाई अठारह को जो है मार्शल लॉ लागू हुआ था। question नंबर सात देखिए, यहाँ पर bihar के दानापुर के सैन्य टुकड़ियों ने विद्रोह किया था कब? 25 जुलाई अठारह को। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए, अठारह के विद्रोह के समय कुंवर सिंह की उम्र कितनी थी? बहुत इंपॉर्टेंट। जब अठारह में विद्रोह हुआ था उस समय वीर कुंवर सिंह की उम्र 75 वर्ष थी, जो कि bihar का नेतृत्व किया था। अगला देखिए, bihar में अठारह के विद्रोह के दौरान बाबू कुंवर सिंह की अनुयायी कौन थे? तो ये थे आपका अमर सिंह, रथ भंजन सिंह और जय श्री कृष्ण सिंह, यानी कि उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए कुंवर सिंह के अन्य अनुयायी भी थे, जिनमें कि निशान सिंह, हरकिशन सिंह, शाहाबाद के चार जमींदार नरहन सिंह, जोहन सिंह, ठाकुर दयाल सिंह, विशेश्वर सिंह, डुमराव के राजा भी कुंवर सिंह के नैतिक दबाव में था। अगला देखिए, किसने कहा कि कुंवर सिंह ने अपने को आरा क्षेत्र का शासक घोषित कर दिया है? तो ये कहा है सैमुएल, ऑप्शन नंबर ए। 25 सितंबर अठारह को लिखे पत्र में सैमुएल ने बंगाल सरकार से कहा था ये बातें। अगला देखिए question नंबर ग्यारह यहाँ पर आ चुका है।
bihar में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किसने गया और सासाराम के बीच संचार व्यवस्था को समाप्त कर दिया था? तो ये था आपका अमर सिंह। ध्यान रखिएगा, अमर सिंह जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह जब हुआ था उस समय गया जिला और सासाराम के बीच जो है संचार व्यवस्था को रद्द कर दिया था। क्या नाम है? अमर सिंह। किसने कुंवर सिंह की सेना को पूरी तरह पराजित किया था? तो ये विसेंट आयर पराजित किया था, ऑप्शन नंबर बी। देखिए ये सब के सब प्रश्न जो है काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप वीडियो को स्किप करवे नहीं कीजिएगा अगर आपको एग्जाम निकालना है तो। अगला देखिए, bihar में कंपनी सरकार के विरुद्ध विद्रोह करने वाले नाना सिंह मुख्यतः कहाँ के जमींदार थे? तो ये नवादा जिला का था। क्या है प्रश्न? कंपनी सरकार के विरुद्ध विद्रोह करने वाला नाना सिंह, नाम ध्यान रखिएगा नाना सिंह, ये नवादा के थे। bihar में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कहाँ बत्तीसवीं एन आई को दो कंपनी और पांचवी इरेगुलर कंपनी ने विद्रोह कर दिया था? तो ये हो जाएगा भागलपुर। question नंबर नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, bihar में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने का संदेह अंग्रेजों ने किया था? तो ये हो जाएगा आपका दरभंगा महाराज पर, ऑप्शन नंबर बी। bihar के शाहाबाद जिले में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कहाँ के राजा ने अंग्रेजों को सहायता करने का वचन दिया? तो ये वचन दिया है डुमराव के, option number A. Question number सत्रह देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विद्रोही और डकैती के आरोपी गुनी झा कहाँ से संबंधित है? कौन है यहाँ पे? गुनी झा के बारे में पूछा जा रहा है, तो ये भागलपुर से संबंधित है। देखिए हम question को एक ही बार पढ़ेंगे, ज्यादा से ज्यादा कभी-कभी दो बार पढ़ देंगे, लेकिन आपको ज्यादा दिक्कत हो तो आप थोड़ा जो है वीडियो को रोक रोक करके देखिएगा या फिर दोबारा देख लीजिएगा, लेकिन ये question आपके लिए जबरदस्त साबित होगा आपकी परीक्षा के लिए। अगला देखिए अठारह नंबर, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के दौरान bihar से क्रांतिकारियों के नेता कौन थे? तो इसमें कोई दम है कहा? बाबू वीर कुंवर सिंह है। question नंबर उन्नीस देखिए यहाँ पर, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? तो ये किया था Kunwar Singh, option number A. देखिए ये बीपीएससी में पूछा जा चुका है, यहाँ भी देखिए बीपीएससी में पूछा जा चुका है, यानी कि question जो है आपको जबरदस्त ये होने वाला है आपके परीक्षा के लिए। अगला देखिए बीस नंबर, अली करीम, लुप्पू अली खान और मील, मीर अली रंगरेज, ये कहाँ के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता थे? तो ये था आपका पटना जिला का। ठीक, bihar के किस नदी तट का किनारा अठारह सौ सत्तावन की विद्रोहियों का गवाह बना था? तो ये सोन नदी का बना था, ठीक ना। सोन नदी आप जानवे करते हैं, छपरा इधर बहती है, सोनपुर के मेलावा में, वही ना। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? यही सोनपुर में। सोनपुर किस जिला में है? सारण में। सारण का जिला मुख्यालय कहाँ है? छपरा।
अगला देखिए, bihar में अठारह के विद्रोही नेता सरनाम सिंह कहाँ के थे? तो ये थे आपका रोहतास का, ऑप्शन नंबर डी। और सरनाम सिंह को जो है 19 जुलाई अठारह को रैटरे ने गोलियों से उड़वा दिया था। question नंबर तेईस यहाँ पे अगर कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए अठारह के विद्रोह के दौरान राजगीर पर कब्जा कौन कर लिया था? बहुत इंपॉर्टेंट है। राजगीर जो है नालंदा में है और जानवे करते हैं नालंदा एक ऐतिहासिक जिला है bihar का। तो यहाँ पर राजगीर पर कब्जा जो किया था ये होगा आपका हैदर अली। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब होगा। तो देखिए 9 अक्टूबर अठारह को हैदर अली को फांसी पर चढ़ा दिया गया था। question नंबर 24 यहाँ पे कीजिए, कहाँ खुशियाल सिंह के नेतृत्व में अठारह में विद्रोह हुआ था? खुशियाल सिंह के नेतृत्व में जो विद्रोह हुआ था ये वजीरगंज में हुआ था। वजीरगंज कहाँ है? नवादा में है। अगला देखिए, bihar में अठारह में रजवाड़ों का विद्रोह कहाँ हुआ था? रजवाड़ों का विद्रोह जो हुआ था ये नवादा में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर। अठारह के विद्रोहियों ने गया जेल पर कब कब्जा किया था? ये 3 अगस्त अठारह को किया था। bihar के गया जिला, अरवल जिला, नवादा जिला और औरंगाबाद जिला में अठारह के विद्रोही नेता कौन थे? जीवधर सिंह। क्या नाम है? जीवधर सिंह। bihar में देखिए थोड़ा सा, bihar में अठारह के विद्रोह के दौरान मेजर ई एस होम्स की हत्या कहाँ की गई थी? तो ये हुआ था चंपारण में, ऑप्शन नंबर ए। और मोतिहारी के नजदीक सुगौली में घुड़सवारों का एक दल ने हत्या कर दी थी। किसका हत्या? ई एस होम्स की हत्या। ठीक, अगला देखिए question नंबर उनतीस, bihar में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ये तो आप जानवे करते हैं, वीर कुंवर सिंह जी। देखिए ये बीपीएससी 2019 में प्रश्न पूछा गया है। अगला question देखिए, bihar में अठारह के विद्रोह के सर्वाधिक महत्वपूर्ण नेता कौन थे? तो यही होगा कुंवर सिंह। question घुमा घुमा के पूछता है, इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है, सब जो है आपको अच्छे से पढ़ लेना है। अगला देखिए, जगदीशपुर में किसने बंदूकें एवं गोला बारूद बनाने का एक कारखाना स्थापित किया था? तो ये कुंवर सिंह ने किया था। कहां पर? जगदीशपुर में बंदूक एवं गोला बारूद के बनाने का कारखाना। अगला देखिए, जगदीशपुर के राजा कौन थे? कुंवर सिंह हो जाएगा। और देखिए जगदीशपुर तत्कालीन जो है शाहाबाद जिले में स्थित था और शाहाबाद जिले की राजधानी आरा थी। बेसिकली इसको कहिए तो ये भोजपुर हो गया एक तरह से, ठीक ना। अगला देखिए, जगदीशपुर में अठारह में किसके नेतृत्व में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो ये हो जाएगा अमर सिंह, ठीक ना, ऑप्शन नंबर बी। जगदीशपुर में अमर सिंह के नेतृत्व में स्थापित सरकार का प्रधान कौन था? तो ये था हरकिशन सिंह, हरकिशन सिंह।
question नंबर नेक्स्ट पैंतीस नंबर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से bihar का कौन सा भाग अप्रवाहित रहा था? तो ये रहा था आपका सिर्फ और सिर्फ मुंगेर में जो है bihar का मतलब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का असर नहीं पड़ा था। यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, यहाँ पर असर हुआ लेकिन मुंगेर में नहीं पड़ा, क्योंकि मुंगेर जो है एकदम भागलपुर से सटा हुआ है जो कि गंगा नदी के किनारे, और इसलिए इसको जो है योग नगरी कहते हैं, bihar का योग नगरी। यहीं पे है भीमबंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अगला देखिए, अठारह सौ सत्तावन के दौरान bihar में कहाँ के लोगों को आभास हुआ कि मानो देश से सरकारी प्रशासन समाप्त हो चुका है? तो ये हो जाएगा तिरहुत, ऑप्शन नंबर सी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का bihar में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र कहाँ रहा था? जगदीशपुर। जगदीशपुर आपको कई बार बता चुका हूं कि ये भोजपुर जिला में है, ठीक ना। अगला देखिए, अवध के शाह ने कुंवर सिंह को फरमान दिया था जिसका संबंध किससे था? आजमगढ़ से था, ठीक ना। अगला देखिए question नंबर उनचालीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले कुंवर सिंह को किस वर्ष षड्यंत्र में शामिल होने का संदेह था? तो यह था 1845 से 1846 के बीच। और उस समय के पटना प्रमंडल के कमिश्नर कौन थे? विलियम टेलर। और इनके अनुसार जो है सन 1845 से 46 में पटना और उसके आसपास के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ भयानक षड्यंत्र रचा था। अगला देखिए question नंबर नेक्स्ट है, पटना में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नेता कौन थे? तो ये हो जाएगा पीर अली, ठीक ना, बी नंबर। पीर अली पटना के पुस्तक विक्रेता थे और विद्रोह में वह पराजित हुए और इन्हें पटना में ही फांसी दी गई थी। किसको फांसी दी गई थी पटना में? पीर अली को। अगला देखिए, कुंवर सिंह को किस राज्य के राजा ने अपने राज्य में प्रवेश की अनुमति नहीं दी थी? तो ये हो जाएगा आपका रीवा के राजा, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए रीवा का राजा अंग्रेजों के प्रति निष्ठावान था, इसलिए उसने अपने राज्य में कुंवर सिंह को प्रवेश की अनुमति नहीं दी थी। लेकिन रीवा के दूसरे लोगों के सहयोग से कुंवर सिंह वहां पहुंचे थे और इसके बाद जो है वहां का राजा डर कर अपने परिवार के साथ साथ राजधानी छोड़कर कहीं और चला गया था, ठीक ना। अगला देखिए question नंबर बयालीस आपके स्क्रीन पर आ चुका है। थोड़ा स्लो चलता है तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, थोड़ा होबे करता है, अच्छा कम में देरी लगती ही है। कुंवर सिंह ने अपने अंतिम समय में किस अंग्रेज कैप्टन के साथ युद्ध किया था?
तो देखिए, विलायत अली के अभिभाषणों से बहादुर शाह काफी प्रभावित हुआ था और अपनी सहमति दी थी। अगला देखिए question नंबर नेक्स्ट है कि पटना के किस वहाबी नेता को स्वात के शासक सैयद अकबर शाह ने स्वागत किया था? तो ये सैयद अकबर शाह कहाँ के शासक थे? स्वात के थे। और ये किस वहाबी नेता को स्वागत, स्वात के शासक अकबर शाह ने स्वागत किया था? ये हो जाएगा आपका इनायत अली एवं Vilayat Ali, option number D. Bihar में स्वतंत्रता संग्राम में किस आंदोलन का महत्वपूर्ण स्थान है? तो ये हो जाएगा आपका वहाबी आंदोलन का। भारत में वहाबी आंदोलन आरंभ किसने किया था? ये किया था सैयद अहमद शहीद ने। और सैयद अहमद जो है उत्तर प्रदेश के थे और इनका जन्म जो है 1786 में हुआ था। अगला देखिएगा question नंबर नेक्स्ट है कि वहाबी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो ये हो जाएगा सामाजिक तथा धार्मिक सुधार, मुस्लिमों पर पड़ने वाले पाश्चात्य प्रभावों का विरोध करना, भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति करना, यानी कि उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी वहाबी वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? राजधानी पटना था। भारत में वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद पटना कब आए थे? ये आए थे 1821 में। और सैयद अहमद जो है कहाँ के थे? रायबरेली के थे। रायबरेली जो है उत्तर प्रदेश में है, ठीक ना। अगला देखिएगा question नंबर नेक्स्ट है कि 1830 के दशक में पटना कहाँ का केंद्र था? मतलब किसका केंद्र था? वहाबी विद्रोह का। कब? 1830 की बात हो रही है। और वहाबी आंदोलन का लगभग 46 वर्षों 1822 से 1868 तक जो है पटना मुख्य केंद्र रहा था, ठीक ना। एक तरह से राजधानी कह लीजिए वहाबी आंदोलन का। पटना में वहाबी आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? तो ये हो जाएगा आपका विलायत अली एवं इनायत अली। और विलायत अली सर्वाधिक महत्वपूर्ण नेता में से एक था, तो ऑप्शन यहाँ ए लॉक कर लीजिए। अगला देखिए, bihar के वहाबी नेताओं में आजीवन कारावास की सजा इनमें से किसे मिली थी? तो ये होगा आपका अहमद अहमदुल्लाह को, ऑप्शन नंबर ए। और पटना के न्यायाधीश ने अहमदुल्लाह को मृत्युदंड की सजा दी थी और लेकिन हाईकोर्ट ने आजीवन काला पानी में बदल दिया था। पटना के अंतिम मुख्य वहाबी नेता कौन थे? ये हो जाएगा Ahmadullah, option number D. Vilayat Ali की मृत्यु कब हुई थी? विलायत अली की मृत्यु जो है अठारह सौ चौवन को हुआ है। और विलायत अली एवं इनायत अली भाई थे दोनों, ठीक ना, नाम से पता लग रहा है कि दोनों भाई है। विलायत अली की मृत्यु के बाद जो है वहाबी आंदोलन का प्रमुख नेता कौन हुआ? तो ये हो जाएगा आपका इनायत अली, उसका भाई। और इनायत अली की मृत्यु जो है कब हुआ? अठारह सौ अंठावन में, यानी कि चार साल के बाद जो है छोटे भाई का भी मृत्यु हो गया था। अगला देखिए, वहाबी आंदोलन के एक प्रमुख नेता मौलवी अब्दुल्ला के पिता कौन थे? वहाबी आंदोलन के प्रमुख नेता में से एक नेता थे मौलवी अब्दुल्ला। इसके पिता का नाम आपसे पूछा जा रहा है, इसके पिता का नाम है विलायत अली, ठीक ना, विलायत अली।
अठारह सौ अठारह के अंबाला के मुकदमे में पटना के वहाबियों के वकील कौन थे? प्लाइडेन थे, प्लाइडेन। और इस मुकदमे में तीन पटना के वहाबियों को मृत्युदंड तथा शेष आठ को आजीवन काला पानी की सजा मिली थी, लेकिन बाद में उनकी मृत्युदंड को आजीवन काला पानी की सजा में बदल दिया गया था। अगला देखिएगा, पटना के वहाबियों की शक्ति समाप्त हो गई थी कब? 1870 से 1871 तक में। किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ चौवन में शेष बचे वहाबी कैदियों की रिहाई करवाया था? यह हो जाएगा लॉर्ड रिपन। और सादिकपुर के मौलवी अब्दुल रहीम के पत्नी के आवेदन पर रिहाई हुई थी। वहाबी आंदोलन के समय पटना का कमिश्नर कौन था? तो ये आपको पिछले बार भी बताया था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उस समय दूसरा थे, लेकिन अभी कौन थे? William Taylor, C number. Wahhabi आंदोलन के किस नेता को पटना के सादिकपुर के सदस्यों ने अपना आध्यात्मिक नेता मानता था? तो ये हो जाएगा आपका Syed Ahmad Barelvi, option number C. वहाबियों ने सीमांत क्षेत्र में अपना राज्य कहाँ स्थापित किया था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सित्तन्ना, ऑप्शन नंबर सी। आप सब टॉपिक को कवर जरूर कर लीजिए, क्वेश्चंस यहीं से डायरेक्ट पूछेगा आपके परीक्षा में, क्योंकि यही सब क्वेश्चंस पूछवे करता है। अगला देखिए question नंबर तेईस, वहाबी आंदोलन के प्रणेता सैयद अहमद शहीद के संबंध में इनमें से सबको पढ़िए और सही को बताइएगा। तो यहाँ पे आप उनका जन्म के बारे में, यानी कि सैयद अहमद शहीद के बारे में आपको यहाँ पे देखिएगा तो इनका जन्म सत्रह सौ छियासी में रायबरेली में हुआ था, बिल्कुल हुआ था। इन्होंने उन्नीस सौ अठारह सौ इक्कीस में पटना की यात्रा की थी, बिल्कुल की थी। और सैयद अहमद जो है अठारह सौ इकतीस में सिखों के विरुद्ध लड़ते हुए मारे गए थे, बिल्कुल मारे गए थे। और इनकी मृत्यु बालाकोट के युद्ध में हुई थी, बिल्कुल हुई थी, यानी कि सभी के सभी सही है। ऑप्शन नंबर सी को यहाँ पे सही जवाब कीजिए। वहाबी नेता इनायत अली की मृत्यु कब हुई थी? इनका मृत्यु जो हुई थी अठारह सौ अंठावन में हुआ था। अगला देखिए, इनायत अली की मृत्यु के बाद जो है किस वहाबी नेता ने अंग्रेजों से संघर्ष का नेतृत्व ग्रहण किया था? ये मकसूद अली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। वहाबियों को अंग्रेजों ने कब पराजित किया था? तो वहाबियों को अंग्रेजों ने पराजित किया था अठारह सौ बावन के युद्ध में, अठारह सौ अंठावन के युद्ध में और अठारह सौ तिरसठ के युद्ध में, यानी कि उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी। वहाबी नेताओं में किसको उम्र कैद और काला पानी की सजा हुई थी? तो यह हो जाएगा आपका अब्दुल रहीम, यहिया अली और अहमदुल्ला, उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। अब दूसरा टॉपिक हमें आ चुका है, bihar के साथ साथ झारखंड में जनजातीय आंदोलन जो हुआ था उससे क्वेश्चन पूछा जाता है।
तो चलिए चलते हैं क्वेश्चंस पर। तो देखिए यहाँ पे संथाल विद्रोह के बारे में पहला प्रश्न है। संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? संताल, संथाल विद्रोह के नेता थे सिद्धू कानू। और सिद्धू कानू जो है चांद भैरव, इन चार भाइयों के नेतृत्व में विद्रोह हुआ था। तो ध्यान रखिएगा संथाल विद्रोह के नेता सिद्धू कानू थे। अगला देखिए, संथाल विद्रोह की शुरुआत सिद्धू कानू के गांव भगनाडीही राजमहल सब डिवीजन से हुई थी कब? तो यह हो जाएगा 30 जून 1855 को। ठीक, अगला देखिएगा question नंबर तीन, संथाल विद्रोह जो कि 1855 से अठारह तक हुआ था, इसका फैलाव कहाँ था? इसका फैलाव था बर्दवान से लेकर भागलपुर। बर्दवान जो है पश्चिम बंगाल में है, ठीक ना, और वहां से लेकर भागलपुर में फैला था। और पश्चिम में कहलगांव, भागलपुर, कहलगांव जो एक शहर है भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में, भागलपुर से लेकर पूरब में राजमहल तक, उत्तर में गंगा में, दक्षिणी में रानीगंज और सैंथिया तक का क्षेत्रफल संथालों ने लगभग मुक्त कर रखा था। अगला देखिए, कंपनी सरकार ने कब संथाल विद्रोह के क्षेत्र में मार्शल लॉ लगा दिया था? तो यह हो जाएगा 10 नवंबर 1855 को। तो देखिए 3 जनवरी 1856 को मार्शल लॉ हटा लिया गया था, लाया गया, लगाया गया था 10 नवंबर 1855 को, और 3 जनवरी 1856 को जो है मार्शल कानून हटा लिया गया था। किस विद्रोह के बाद जो है, किस विद्रोह के बाद जो है भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत संथाल परगना जिले का गठन किया गया था? तो ये हो जाएगा आपका संथाल विद्रोह के बाद। परगना जिला कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है, ठीक ना। अगला देखिए, अठारह सौ अठारह सौ पचपन में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? तो ये हो जाएगा आपका major Barrow, option number C. इनमें से संताल विद्रोह कब हुआ था? संताल विद्रोह की बात करें तो यह हुआ था 1855 से 1856 के बीच में। अंग्रेजों के खिलाफ संतालों के विद्रोह की अवधि क्या थी? तो यह होगा 1855 से अठारह सौ सत्तावन, ऑप्शन नंबर बी। उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855 से लेकर 1856 में अपनी सरकार की घोषणा की थी। तो ये हो जाएगा आपका भागलपुर राजमहल, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए मुंडा विद्रोह के बारे में भी आपसे प्रश्न पूछ लेता है कभी-कभी, तो यहाँ पे मुंडा विद्रोह से क्वेश्चन देखिए कितने बनते हैं, उन सबको एक बार पढ़ लीजिए। उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? तो ये जुड़ा था आपका बिरसा मुंडा से। बिरसा मुंडा का जन्मदिन किस दिन मनाया जाता है? 15 नवंबर को। इसलिए जो है झारखंड राज्य की स्थापना 15 नवंबर को हुई है वर्ष 2000 में, बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर ही, ठीक ना। बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? ये थे आपके Anand Pandey, option number B. मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था कब? अठारह सौ पंचानवे में। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? रांची। झारखंड से है तो रांची राजधानी जानवे करते वहां की है। अगला देखिए, बिरसा को सोते हुए कब पकड़ा गया था?